दुनिया का सच यही है कि अमेरिका सुपर पावर है और रूस अपना सुपर पावर का रुत्बा गमा चुका है लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि रूस कमजोर है आज भी पूरी दुनिया में रूस ही कलोता देश है जो अमेरिका को चुनोती देने की कुवत रखता है क्योंकि दुनिया के सबसे विध्वनसक और विनाशकारी हत्यार रूस के पास है सारे modern warfare रूस के जखीरे में है कहते हैं ना कि हाथी के दाथ खाने के और और दिखाने के कुछ और होते है ठीक ऐसा यह रूस उसके पास सीक्रेट हत्यारों की भरमार है और वही पुतिन की पावर का राज है टेली स्रीज के इस एपिसोड में देखिए घात ट्रिकी गेम आफ चाइना जिन्पिंग पुतिन को जश्टन का मौका प्रेजडेंट ट्रम्प ने दिया था अमेरिकी राष्टपती ने अगस्त 2019 में इंटरमेडियेट रेंज नुकलियर फोर्सिस ट्रीटी से खुद को अलग कर लिया इस बंदिश के खत्म होते ही चीन रूस ने लॉंग रेंज मिसाइल धमाकों की जड़ी लगा दे 29 अक्टूबर 2019 आरकजेंस्क वाइट सी उत्तरी रूस परमाणू पंडूब्बी के 114 तुला सफेद सागर में गोते लगा रही थी जब पंडूब्बी येरोप तट के करीब पहुची तो नौसैनिक हरकत में आ गए वार रूम से प्रेजडेंट पुतिन का ओडर आ चुका था सब्मरीन के 114 से बैलिस्टिक मिसाइल लॉंच की गई मिसाइल का नाम RSM-56 बुलवा था मिसाइल से फादर आफ एटम बम का टेस्ट किया गया सफेद सागर से चली मिसाइल का धमा का बैरिंट सी में हुआ जिसके साथ विनाशक हत्यारों की होड में रूस सरताज बन गया जिसके पास सबसे विध्वनसक सबसे ज्यादा एटम बम है जिसके पास सबसे ज्यादा दोरी तक मार करने वाली मिसाइल है जिसके पास दुनिया का सबसे धमदार डिफेंस सिस्टम है पुतिन के मिसाइल तरकश में छे ऐसी मिसाइल हैं जिनके एक वार से दुनिया दहल जाए पुतिन के पास RS-36 सर्मट मिसाइल है जिसे साटन टू भी कहते हैं 35 मीटर लंबी, 3 मीटर चौनी, 208 टन वजनी मिसाइल जो 18,000 किलो मीटर तूर किसी भी इलाके को परमानू धमाका करके खाग कर सकती है साटन टू एक साथ 15 नुकलियर वार हेड लेकर उडान भरती है नाटो सेना इस मिसाइल को शैतान नाम देती है जबकि साटन टू से भी घातक मिसाइल रूसी सेना ने युद्ध के मैदान में तैनाद कर रखी है इसका नाम है एवनगार्ड यूराल की पहाड़ियों में पुतिन की हाइपरसोनिक नुकलियर मिसाइल दिसमब 2019 में भेजी गई एवनगार्ड दो टन वजनी पांच मीटर लंबी हाइपरसोनिक मिसाइल है जिसकी रफ़तार आवाज की गती से 20 गुना ज्यादा तेज है रूस के हाइपरसोनिक हत्यारों में एक मिसाइल किंजल है जिसकी डिटेल रूसी सेना ने साजहा नहीं किये रूसी नौसेना के पास ऐसी नूकलियर मिसाइल है जिसके इस्तिमाल में किसी सेनिक की जरूत नहीं पड़ती खुद बाखुद खत्रे के वक्त ये मिसाइल एक्टिव हो जाती रूस की इंटर कॉंटिनेंटल मिसाइल जखिरे में आर टी टू टोपोल को भी महा विध्वनसक माना जाता है जिसकी जद में दुनिया का कोना कोना आता है दुनिया दहलाने वाले बंप्स ब्रूम्स डेबम पर पुतिन की आर्मी जोर शोर से जुटी है जिसकी अब तक जो जानकारी सामने आई है उसके मुताबिक ये विध्वनसकारी बंप 25 मीटर लंबा और 100 अनवजनी है इसे सिंथेटिक रेडियो धर्मी तत्तु कोबाल्ट 60 के जरिये बनाया गया है इसकी बैलिस्टिक मिसाइल के जरिये डूम्स डे बंप को दागा जा सकता है इस बंप के साथ इसकी फमिसाइल 10,000 किलोमीटर की दूरी तै कर सकती है 60 मील पृतिघंटे की रफ्तार से किसी तारगेट पर निशाना लगा सकती है इस बंप को सी लेवल से 3000 फीट नीचे तक कई सालों तक रखा जा सकता है आधुने की युग के सबसे घातक और विनाशक हत्यार जुटा कर पुतिन ने दुनिया में डंका बजा दिया यही वज़े है जो आज रूस से टकराने से पहले किसी भी दुश्मन को हजार दफा सोचना पड़ रहा है वरना एक वक्त ऐसा भी था अमेरिका ने पुतिन के देश के टुकड़े टुकड़े कर दिये थे परवाह देशकी सोमवार से शुक्रवार रात दस बजे टीवी नाइन भारत वर्षपर जात दसक्रवार रात वर्वार रहा है